इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Nilcold-DM Syrup चार दवाओं का मिश्रण है। इसका उपयोग खांसी के इलाज में किया जाता है। यह खांसी को दबाकर मस्तिष्क को आराम देता है। यह बलगम को पतला और ढीला भी करता है, जिससे कफ को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इसके अलावा यह खुजली, सूजन और चिकते जैसे एलर्जी के लक्षणों को दूर करने में मदद करता है। Nilcold-DM Syrup खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। खुराक और अवधि आपकी स्थिति और दवा की प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको रुकने के लिए न कहें, तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं, तब भी अधिक लाभ के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें। इस दवा के उपयोग से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे सुस्ती, चक्कर आना, मिचली आना या उल्टी। ये साइड इफ़ेक्ट अक्सर खतरनाक नहीं होते हैं और इन्हें धीरे धीरे सुधारना चाहिए क्योंकि आपके शरीर को इस दवा की आदत हो जाती है। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वे साइड इफ़ेक्ट को कम या उनका इलाज करने के तरीके बता सकते हैं। Nilcold-DM Syrup का उपयोग करने से पहले यदि आपको कोई चिकित्सीय स्थिति है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानकारी दें जिन्हें आप ले रहे हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा की सुरक्षा के बारे में अपने डॉक्टर से पूछना ज़रूरी है। धूम्रपान आपके फेफड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है और आपकी स्थिति को और खराब कर सकता है। इस दवा के रेमेडीज़ के दौरान धूम्रपान से बचें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।